So hey guys, welcome back, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नई वीडियो में।
तो आज हम पोकेमॉन वर्ल्ड में जितनी भी टाइपिंग है उन सारी टाइपिंग से ऐश की बेस्ट पोकेमॉन टीम देखने वाले हैं। और हर एक टीम में छह पोकेमॉन होंगे, बट ऐश ने हर एक टाइपिंग से छह पोकेमॉन को कैच नहीं किया है। तो इसीलिए जिस टाइपिंग से ऐश ने छह पोकेमॉन नहीं पकड़े होंगे उस टाइपिंग में हम कुछ एक्स्ट्रा पोकेमॉन्स को ऐड करेंगे जो कि ऐश के ऊपर सूटेबल होंगे या फिर ऐश उनको पकड़ सकता था अपने जर्नी में, जिससे पूरी पोकेमॉन टीम कंप्लीट हो जाएगी। तो हाँ, वीडियो को लाइक करना मत भूलना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे करके इनेबल कर देना। एंड अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's get started. तो स्टार्ट करते हैं वाटर टाइप से। तो मेरे अकॉर्डिंग ऐश की वाटर टाइप टीम होगी गुडरा, ब्यूजेल, किंगलर, ड्रैकोविश, सेस्मिटॉड और greninja. और हाँ, गुडरा एक वाटर टाइप पोकेमॉन नहीं है, बट फिर भी मैंने उसको इंक्लूड किया है क्योंकि उसके पास हाइड्रेशन एबिलिटी है। इस एबिलिटी का यूज करने के बाद अगर बारिश हो रही है तो सारी स्टेटस कंडीशन ठीक हो जाती है। और साथ में गुडरा के पास रेन डांस अटैक भी है जिसका यूज करके बारिश आ सकती है। और इसके बाद गुडरा और ब्यूजेल दोनों की एबिलिटी एक्टिवेट हो सकती है और इसका यूज करने के बाद सारे वाटर टाइप अटैक्स का पचास परसेंट डैमेज बढ़ जाता है और सोलार बीम के साथ ही साथ सारे फायर टाइप अटैक्स का भी पचास परसेंट डैमेज कम हो जाता है। तो वहाँ गुडरा ऐश की टीम को काफी ज्यादा एडवांटेज देगा और मैं साथ में चाहता हूँ कि ऐश का पाल्पिटोड सेस्मिटॉड में इवॉल्व हो जाए। नेक्स्ट टाइप है आइस टाइप। ऐश ने सिर्फ और सिर्फ दो ही पोकेमॉन को कैच किया है आइस टाइप में, जो कि है ग्लेली और लैप्रेस। तो हाँ, ये दोनों कंफर्म्ड होंगे। तो ऐश के थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ पोकेमॉन होंगे अगेन गुडरा, ब्यूजेल और ड्रैकोविश। ऐश के इन तीनों पोकेमॉन के पास आइस टाइप अटैक है एंड जो लास्ट पोकेमॉन होगा ऐश के टीम का वो होगा अबोमास्नो। और इसका प्लस पॉइंट ये रहेगा कि आइस टाइप पोकेमॉन की सबसे बड़ी वीकनेस फायर टाइप होती है और ऐश इन वाटर टाइप पोकेमॉन्स का यूज करके उन सारे फायर टाइप पोकेमॉन्स को इजीली डिफीट कर सकता है। अब यहाँ पे अबोमास्नो इसलिए है क्योंकि ऐश ने पोकेमॉन डायमंड एंड पर्ल में एक स्नोवर के साथ काफी अच्छी फ्रेंडशिप बनाई थी, बट ऐश ने उसको नहीं पकड़ा और स्नोवर इवॉल्व होता है अबोमास्नो में। थर्ड टाइपिंग है डार्क टाइप। ऐश के पास चार डार्क टाइप पोकेमॉन है जो कि है क्रोकोडाइल, स्क्रैगी, इंसिनरॉर और greninja. यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि ऐश का स्क्रैगी इवॉल्व हो जाए स्क्राफ्टी में एंड ऐश के फिफ्थ और सिक्स्थ पोकेमॉन होंगे टायरेनिटार और जोरोआर्क। ये दोनों Pokemon one of the best Pokemon है डार्क टाइप के। इवन ऐश के पास पहले एक लार्विटार भी था। नेक्स्ट टाइप है स्टील टाइप। ऐश के पास सिर्फ और सिर्फ दो ही स्टील टाइप पोकेमॉन है अभी तक, जो कि है लुकारियो और मेलमेटल। और ये दोनों काफी स्ट्रॉन्ग है। ऐश का लुकारियो मेगा इवॉल्व भी हो सकता है मेगा लुकारियो में, और मेलमेटल एक मिथिकल पोकेमॉन है। अब ऐश के थर्ड और फोर्थ पोकेमॉन होंगे सोलगैलियो और स्टैकाटाका। अब ऐश का सोलगैलियो के साथ काफी अच्छा बॉन्ड है एंड ऐश ने एक स्टैकाटाका को भी पकड़ा था बट उसको वापस भेज दिया था अल्ट्रा वॉर्म होल के थ्रू। अब ऐश के फिफ्थ और सिक्स्थ पोकेमॉन होंगे बी शार्प और जेनेसेक्ट। ऐश ने पोकेमॉन मूवी के अंदर जेनेसेक्ट के साथ काफी अच्छा बॉन्ड बनाया था बट उसको पकड़ नहीं पाया था। और बी शार्प एक काफी cool design steel type Pokemon है और मैं हमेशा से चाहता था कि ऐश बी शार्प को पकड़े।
नेक्स्ट टाइप है घोस्ट टाइप। लिटरली ऐश ने सिर्फ और सिर्फ एक ही पोकेमॉन पकड़ा है अभी तक घोस्ट टाइप का, एंड वो है गेंगार। ऐश का गेंगार जाइगेंटामैक्स भी हो सकता है। एंड जो सेकंड एंड थर्ड पोकेमॉन होंगे मेरे अकॉर्डिंग वो होंगे डेसिडुआई और हिसुयन जोरोआर्क। ऐश के पास एक राउलेट है जो कि कभी भी इवॉल्व नहीं होने वाला है क्योंकि उसने एवरस्टोन खा लिया था, बट स्टिल डेसिडुआई मेरे कुछ फेवरेट पोकेमॉन में से एक है, तो हाँ मैं चाहता हूँ कि ऐश का राउलेट फुली इवॉल्व हो जाए। और बाकी तीन पोकेमॉन हो सकते हैं स्पिरिटुम, डस्कनॉयर और गोलर्क। नेक्स्ट टाइप है फायर टाइप। ऐश ने अभी तक काफी सारे स्ट्रॉन्ग फायर टाइप पोकेमॉन्स को कैच किया है और मेरे अकॉर्डिंग ऐश की बेस्ट फायर टाइप टीम होगी इम्बोर, इंसिनरॉर, टैलॉनफ्लेम, टॉर्कोल, इन्फर्नेप और चारिजार्ड। और मैं यहाँ पे टॉर्कोल के जगह पे क्विलावा रख सकता था, बट टॉर्कोल के पास ड्राउट एबिलिटी है जो कि वाटर टाइप मूव्स को वीक कर देती है, वहीं पे फायर टाइप मूव्स को स्ट्रॉन्ग कर देती है। नेक्स्ट टाइप है फाइटिंग टाइप। मेरे अकॉर्डिंग ऐश की बेस्ट फाइटिंग टाइप टीम होगी लुकारियो, इन्फर्नेप, हेराक्रॉस, प्राइमेप, सरफेच और हाउलूचा। ये अब तक की ऐश की one of the best team होगी एंड इसको डिफीट करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं ग्रास टाइपिंग की। ऐश की बेस्ट ग्रास टाइप टीम का सबसे पहला पोकेमॉन या तो टॉर्टेरा होगा या तो लिवैनी होगी, क्योंकि टॉर्टेरा फुली इवॉल्व होने के बाद वीक हो गया था। सेकंड और थर्ड पोकेमॉन होंगे राउलेट और बल्बासौर। ये दोनों पोकेमॉन फुली इवॉल्व नहीं है बट सुपर स्ट्रॉन्ग है। फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ पोकेमॉन होंगे सर्पीरियर, मैगेनियम और सेप्टाइल। नेक्स्ट टाइप है ग्राउंड टाइप। ऐश ने परफेक्ट छह पोकेमॉन पकड़े ग्राउंड टाइप के एंड उसकी टीम होगी डॉनफैन, टॉर्टेरा, ग्लाइस्कोर, सेस्मिटॉड, क्रोकोडाइल और गारचॉम्प। बाकी सारे पोकेमॉन सेम होंगे, पर मैं चाहता हूँ कि गिबल और पाल्पिटोड इवॉल्व हो जाए गारचॉम्प और सेस्मिटॉड में। नेक्स्ट टाइप ग्राउंड टाइप से सिमिलर है, यानी कि रॉक टाइप। रॉक टाइप में ऐश के पास दो ही पोकेमॉन है जो कि है लाइकनरॉक और बोल्डोर। और ऐश का बोल्डोर काफी वीक था बट वो इवॉल्व होने के बाद गिगालिथ बनता है जो कि काफी स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन है। और जैसे कि मैंने स्टील टाइप टीम में बताया था कि ऐश ने अलोला में स्टैकर टाका को पकड़ा था और ये एक स्टील और रॉक टाइप का पोकेमॉन है जिसको ऐश अल्ट्रा वार्म होल के थ्रू वापस भेज देता है। और ऐश के बाकी तीन रॉक टाइप पोकेमॉन होंगे टैरेनिटार, एरोडैक्टाइल और राइपीरियर। तीनों काफी स्ट्रॉन्ग रॉक टाइप पोकेमॉन है एंड ऐश के टीम के लिए परफेक्ट रहेंगे। नेक्स्ट टाइप है फेरी टाइप। ऐश ने अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक ही फेरी टाइप पोकेमॉन पकड़ा है जो कि है मिस्टर माइम। और ऐसा इसलिए है क्योंकि फेरी टाइप एक न्यू टाइपिंग थी जिसको जेन सिक्स या फिर कैलोस में इंट्रोड्यूस करवाया गया था और अब बाकी सारे पोकेमॉन को डिसाइड करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। बट फिर भी ऐश पोकेमॉन जर्नीज में एक फेरी टाइप पोकेमॉन को कैच कर सकता है जो कि है ग्रिमस्नार्ल। ये काफी स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन है एंड उसके बाकी पोकेमॉन होंगे टोगेकिस, सिल्वियन, गार्डिवोर और मिमिक्यू। नेक्स्ट टाइप है ड्रैगन टाइप। कैलोस रीजन से पहले ऐश के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही ड्रैगन टाइप पोकेमॉन था जो कि था गिबल। बट कैलोस के बाद ऐश ने हर एक रीजन में कोई ना कोई ड्रैगन टाइप पोकेमॉन पकड़ा है। सबसे पहले कैलोस में उसने गुड्रा और नॉइवन को पकड़ा, अलोला में नागानाडेल को और फिर फाइनली गलार में दो ड्रैगन टाइप पोकेमॉन यानी कि ड्रैकोविश और ड्रैगनाइट को। और इसी के साथ ऐश की पूरी dragon type Pokemon team complete हो जाती है और डेफिनेटली ये अब तक की ऐश की one of the strongest team है।
नेक्स्ट टाइप है बग टाइप। ऐश की जो बग टाइप टीम होगी वो होगी लिवैनी, बटरफ्री, हेराक्रॉस, बीड्रिल, बज़वोल और फेरामोसा। बज़वोल और फेरामोसा अल्ट्रा बेस्ट पोकेमॉन है। इन दोनों पोकेमॉन को ऐश ने कैच किया था, पर बाद में इनको जहां होना चाहिए वहां ऐश इनको भेज देता है। और ऐश ने कैंटो रीजन में एक वीडल को ऑलमोस्ट पकड़ ही लिया था, बट बीच में समुराई आ जाता है, वरना वो आज ऐश का पोकेमॉन होता। बट ऐश इसको नहीं पकड़ पाता और जोटो रीजन में वो एक बग कैचिंग कॉन्टेस्ट में बीड्रिल को पकड़ लेता है, बट वो अपनी बीड्रिल केसी को दे देता है। नेक्स्ट टाइप है साइकिक टाइप। एक और ऐसी टाइपिंग जिसके ऐश के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही पोकेमॉन है एंड वो भी मिस्टर माइम है। और यहाँ पे ऐश की टीम का सेकंड पोकेमॉन होगा शाइनी नॉकटाउल। अब अगर आपको नहीं पता तो नॉकटाउल एक साइकिक टाइप पोकेमॉन नहीं है, बल्कि नॉर्मल और फ्लाइंग टाइप पोकेमॉन है। बट स्टिल ऐश के नॉकटाउल के पास काफी सारे साइकिक टाइप अटैक्स हैं एंड बेसिकली उसके करंट टाइपिंग से ज्यादा उसके पास साइकिक पावर्स है, तो डेफिनेटली वो ऐश की टीम में डिजर्व करता है। अब ऐश के थर्ड और फोर्थ पोकेमॉन होंगे मेलोएटा और लाटियास। मेलोएटा एक मिथिकल पोकेमॉन है एंड वहीं पे लाटियास एक लेजेंडरी पोकेमॉन है। इन दोनों पोकेमॉन के साथ ऐश की बॉन्डिंग काफी अच्छी है एंड वो उनको कैच कर सकता था, बट ऐश ने इन दोनों पोकेमॉन को कैच नहीं किया। और अब जो फाइनल दो पोकेमॉन होंगे वो होंगे अलकज़ैम और एस्पियन। नेक्स्ट टाइपिंग है फ्लाइंग टाइप। ऐश के पास किसी भी टाइपिंग के मुकाबले सबसे ज्यादा फ्लाइंग टाइप पोकेमॉन है और मेरा अकॉर्डिंग इन सारे पोकेमॉन में जो छह पोकेमॉन बेस्ट होंगे वो होंगे Charizard, Gliscor, Hawlucha, Dragonite, Talonflame और पिजियोट। यहाँ पे ऐश के पास स्टारैप्टर या फिर स्वेलो जैसे और भी काफी सारे स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन थे, बट स्टिल मेरे अकॉर्डिंग ये टीम परफेक्ट है। नेक्स्ट टाइप है इलेक्ट्रिक टाइप। ऐश के पास अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक ही इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन है जो कि है पिकाचू, और मुझे नहीं लगता कि ऐश फ्यूचर में भी किसी इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन को कैच करेगा। बट स्टिल टीम देखी जाए तो ऐश के सेकंड, थर्ड और फोर्थ पोकेमॉन होंगे इलेक्टिवायर, मैग्नेजोन और टापू कोको, और बाकी दो पोकेमॉन हो सकते हैं लग्जरी और जैक्रोम। जैक्रोम एक लेजेंडरी पोकेमॉन है, बट ऐश का बॉन्ड जैक्रोम के साथ काफी अच्छा है। नेक्स्ट टाइप है नॉर्मल टाइप। यहाँ पे ऐश के पास काफी सारे पोकेमॉन हैं, पर ज्यादातर पोकेमॉन नॉर्मल टाइप के साथ ही साथ फ्लाइंग टाइप पोकेमॉन भी है, जो कि काफी अच्छी बात है, क्योंकि नॉर्मल टाइप की वीकनेस फाइटिंग टाइप होती है and flying type fighting type के ऊपर सुपर इफेक्टिव होती है। तो इससे अगर कोई अपोनेंट फाइटिंग टाइप पोकेमॉन लेके आता है तो ऐश उनको काफी इजीली डिफीट कर सकता है। तो हाँ, इसीलिए ऐश के पहले तीन पोकेमॉन होंगे स्टारैप्टर, स्वेलो और पिजियोट, और बाकी तीन पोकेमॉन होंगे टॉरस, स्नोरलेक्स और एम्बीपॉम। हाँ, ऐश ने एम्बीपॉम को ट्रेड कर दिया था, बट वो भी काफी स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन है। नेक्स्ट टाइप है पॉइजन टाइप। यहाँ पे ऐश का सबसे पहला पोकेमॉन होगा मक। सेकंड और थर्ड पोकेमॉन होंगे बल्बासौर और गेंगार, जिनकी सेकेंडरी टाइपिंग पॉइजन टाइप है। फोर्थ और फिफ्थ पोकेमॉन होंगे नागानाडल और बीड्रिल। जैसा कि मैंने बताया कि ऐश ने बीड्रिल को जोटो रीजन में पकड़ा था, बट बाद में वो केसी को दे देता है। और लास्ट पोकेमॉन स्कॉलिपीड हो सकता है। वेल गाइस, ये था आज के इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को इनेबल कर देना। और दोबारा मिलेंगे एक और ऐसे ऑसम वीडियो के साथ। Until then, peace out.